नमस्कार दोस्तों मैं हूँ विकार श्टेकर और आप सभी का दाहिष्टी यूट्यूब चैनल में हादिक स्वागत है दोस्तों आज करकी दुनिया में कुछ ऐसे लोग भी होते हैं जो अपने आपको साबित करने के लिए अपने आपको मजबुत करने के लिए ऐसे रिकॉर्ड बना देते हैं जो सायद कभी न बने हो आज मैं एक ऐसी छोटी सी बच्ची के बारे में बात करने जा रहा हूँ जिसने मैं साथ साल की उम्र में उठा लिया 80 किलो का बजन और बन गई अमेरिका के इतिहास की सबसे कम उम्र की बेट लिप्टर जी हाँ दोस्तो मैं बात कर रहा हूँ रोरी वैन की जो बन गई है दुनिया की सबसे सकती सालियर की जी हाँ दोस्तो कानाडा में रहने वाली साथ बच्ची या छोटी सी लड़की दिखने में तो बिलकुल सिंपल सी बच्चियों की तरह खानपान और रहन सेंड भी सेंबर से ही लेकिन इसने अपनी कड़ी महनत और ट्रेनिंग के जरिये अमेरिके की बेट लिप्टिंग चेंपियोंसिप में अंडर 11 और अंडर 13 का यूट नेशनल चेंपियोंसिप का खिताब अपने नाम कर लिया और उठाया बजन 80 किलो और सब को चौका कर रख दिया और बन गई पूरी दुनिया की सबसे सकती साली रड़की और साथ ही यूएस की सबसे कम उमरी की बेट लिप्टर है ना है रानी की बात दोस्तो रोरी बैन ने अपने इंटर्विव में बताया कि मैं 20-20 क्राम बजन रोज बढ़ाती थी और तब जाकर मैं 80 किलो तक पहुँची रोरी बैन टीम यूएस के बेट लिप्टर क्रिष्टिन पॉप से बेहत प्रभावित है और उनी से वे बेट लिप्टर का जो जोस है उनके अंदर जागा और उन्होंने बेट लिप्टर बनने की ठानी साथ ही बेडी बैन भारत की मीना कुमारी से भी प्रभावित है जो भारत की मसूर बेट लिप्टर है दोस्तो रोरी बेन कहती है कि वे 2021 के वेट लिप्टिंग चेंपियोंसिप में भी भाग लेंगी और जरूर देश का नाम गर्व से उचा करेंगी दोस्तो रोरी बेन जो एक महश साथ साल की लड़की है आपको जानकर हैरानी होगी जोह 4-9 घंटे तक प्रैक्टिस करती है और यहां यही बताता है कि जब आपके अंदर लगन होती है आप कुछ करना चाहते हैं तो आपके अंदर एक positive energy होती है जो आपको टाप पर पहुचा देती है दोस्तो रोरी वैन बस यही कहती है कि आप जो कर रहे हैं उसे करते रहिए मगर लगत आप करिए जैहें